हमारे मनुष्य का जीवन ऐसे ही लगता है कि जैसे कोई मिट्टी का दिया हो। यह हमारा शरीर किसी मिट्टी की तरह है और इसमें रहने वाली हमारी चेतना की ज्योति मिट्टी की बाती की तरह, मिट्टी की लौ की तरह है। मिट्टी तो सर्वसुलभ है, हर जगह उपलब्ध हो जाती है। मूल्य मिट्टी का नहीं होता, मूल्य होता है किसी मिट्टी में से प्रकट हो जाने वाली ज्योति का। यदि मिट्टी को मिट्टी तक रहना है तो इसके लिए किसी को कोई पुरुषार्थ करने की आवश्यकता नहीं है। पर अगर किसी भी मिट्टी को चिराग बन करके और किसी ज्योतिर्मय तत्व तक प्राप्ति करनी है तो हमें मिट्टी से आगे बढ़कर के अपने आप को प्रकाश तक की यात्रा के लिए तैयार करना होगा। जैसे कोई दिया, अगर आप देखें कि दिए ने आखिर क्या किया कि जिसकी वजह से वह आज दीपावली का प्रतीक कहलाता है। माटी कुम्हार की शरण में जाती है, कुम्हार उसे अपने पांवों से गूंदता है, गीला करता है, भिगोता है, अर्थात मिट्टी ने अपने अस्तित्व को मिटा दिया, अपने अहम भाव को मिटा दिया और यह कहते हुए कि हे कुम्हार, हे मेरे जीवन के गुरु, जैसा तुम मेरे जीवन का निर्माण करना चाहो कर दो, मैं अपने आप को मिटाने के लिए तैयार हूँ। तो माटी कुम्हार की शरण में जाती है, कुम्हार उसे चाक पर चढ़ाता है, उसे भट्टी में पकाता है इतने करने से तो वह माटी दिए का रूप लेती है, लेकिन यहीं तक ही बात पूरी नहीं होती। उस दिए का नव संस्कार होता है और तब कहीं जाकर उस दिए में किसी के द्वारा कोई प्रेम का दीप भरा जाता है, प्रेम का तेल भरा जाता है, ज्ञान की बाती उसमें लगाई जाती है, अंतर्ध्यान की अंतर्दृष्टि की लौ उसमें सुलगाई जाती है, तब कहीं जाकर के एक ज्योतिर्मय दीप का निर्माण होता है। हमारा जीवन मिट्टी के दिए की तरह है। अगर हम केवल मिट्टी की दृष्टि से देखते हैं तो अपन सब लोगों की मिट्टी एक जैसी है। मिट्टी के तल पर अपन में से किसी में कोई फर्क नहीं है। वही सब लोगों का जन्म मां की कोख से हुआ है, वही सब लोगों ने मां के आंचल का दूध पिया है और वही अन्न, वही पानी, वही भोजन खा खा करके अपन सभी लोग बड़े हुए हैं। मिट्टी के तल पर कहीं कोई फर्क नहीं है, सारा फर्क ज्योति का फर्क होता है। महावीर की मिट्टी में, Chandraprabh की मिट्टी में कहीं कोई फर्क नहीं है। Chandraprabh की मिट्टी में और प्रयागचंद जी की मिट्टी में कहीं कोई फर्क नहीं है। जन्म सभी का वही मां की कोख से होता है, जन्म के पीछे सबके वही एक बीज रहता है और सबके शरीरों का निर्माण एक ही तरह से होता है। लेकिन फिर भी Chandraprabh में और प्रयागचंद जी में फर्क है, Chandraprabh में और महावीर में फर्क है। मिट्टी के तल पर नहीं, वरन दिए के तल पर, ज्योति के तल पर, प्रकाश के तल पर कौन व्यक्ति अपने जीवन में केवल संसार के तल तक पहुंच पाया, अध्यात्म के तल तक पहुंच पाया, या कोई कैवल्य ऋतंभरा प्रज्ञा के तल तक पहुंच पाया, यह व्यक्ति की आध्यात्मिक ऊंचाई के आधार पर ही निर्णय और निर्भर करता है कि किस आदमी में क्या फर्क है। हमारा जीवन अगर हम लोग भी अपने आप को मिट्टी तक केंद्रित करेंगे तो दिन भर वही खाना पीना, मौज मस्ती, मटर गश्ती, ऐशो आराम, भोग उपभोग, सभी वही वही दिखाई देंगे। पर अगर हम लोग अपनी नज़रों में ज्योति को प्रमुखता देते हैं, चेतना को प्रमुखता देते हैं, अपनी आत्मा, अपने श्री प्रभु को अगर हम लोग महत्व देते हैं, तो व्यक्ति निश्चित तौर पर ऊपर उठ गया। पतंजलि के ये योग सूत्र हम लोगों को उस चिन्मय ज्योति की तरफ बढ़ाना चाहते हैं, ताकि व्यक्ति अपने मर्त्य मिट्टी से ऊपर उठ करके और चैतन्य शक्ति का मालिक बने, अपने चैतन्य तत्व का मालिक बने, अपनी चेतना के लोक में विहार करने में समर्थ हो सके। अब तक हम लोग प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि जैसे तत्वों को समझते हुए ये भली भांति जान चुके हैं कि व्यक्ति अगर उसकी इंद्रियां जो बाहर की तरफ गतिशील हैं, बाहर से जुड़ी हुई हैं, उसकी इंद्रियों का अपने चित्त की तरफ लौटकर आना, ये साधक का साधना मार्ग का पहला चरण हुआ। उसके चित्त का अपने भीतर के घट की ओर केंद्रित करना, ये साधना का दूसरा चरण हुआ। लेकिन उस केंद्रीकरण में किसी भी तरह का व्यवधान न आना, अर्थात एक तान एक लय बने रहना अपने लक्ष्य के प्रति, अपने ध्येय के प्रति, यह साधना का तीसरा चरण हुआ। लेकिन ध्यान करते करते साधक की एक ऐसी चौथी स्थिति बन जाती है जब ध्यान उसका शून्य जैसा हो जाता है और वह अपने ध्येय में, अपने लक्ष्य में इस तरह से अंतर्लीन हो जाता है कि ध्याता, ध्यान और ध्येय तीनों के विभेद मिट जाते हैं और केवल वह अपने ध्येय में ही, अपनी अंतरात्मा में ही, अपने श्री प्रभु की चैतन्य चेतना में ही वह अंतर्लीन हो जाता है। तो ये चौथी स्थिति हुई। यही चार स्थितियां भगवान पतंजलि की भाषा में प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि कहलाते हैं। यदि कोई व्यक्ति यह सोचे कि ये सब चीजें हर किसी इंसान के बलबूते की बात नहीं है, तो मैं निवेदन कर देना चाहूंगा कि दुनिया में कोई भी व्यक्ति स्कूल में पहुंचते ही एमबीए नहीं हो जाता। कोई भी पत्थर नदी में लुढ़कने मात्र से गोल नहीं हो जाता। हर चीज के पीछे एक साधना चाहिए। क्या आप में से कोई भी माता या महिला बता सकती हैं कि जब आपने अपनी जिंदगी में पहला कदम रसोई घर में रखा होगा तो क्या रसोई घर में रखते ही आप पाकशास्त्र में प्रवीण हो गए? हैं, व्यक्ति को एक साधना करनी पड़ती है। हर चीज में प्रवीणता प्राप्त करने के लिए व्यक्ति अगर निरंतर लगा हुआ रहता है तो प्रत्येक तत्व अपना परिणाम अवश्य देता है।
बस लगने की बात है, दिल लगाने की बात है। माना कि ध्यान करते हैं तो बार-बार चित्त में चंचलता आती है, चित्त भटकने लगता है, पर अगर कोई व्यक्ति यह सोच लेगा कि चित्त तो मेरा भटकता ही रहता है तो ध्यान में बैठकर क्या करूं, तो ऐसा इंसान अपनी जिंदगी के 80 बसंत देखने के बाद भी 81वें बसंत में भी यही शिकायत करता हुआ मिलेगा कि मेरा चित्त तो चंचल है, कहीं नहीं टिकता, कभी नहीं टिकता। पर जो व्यक्ति अपने चित्त को एकाग्र करने के लिए, अपने चित्त को तन्मय बनाने के लिए प्रयत्नशील हो चुका है, तो आज जो व्यक्ति ध्यान कर रहा है, विपश्यना कर रहा है, योग कर रहा है, संबोधि साधना कर रहा है या और कोई साधना कर रहा होगा, जो व्यक्ति नियमित साधना करता है वह व्यक्ति बता सकता है उसके चित्त में शांति है, उसके चित्त में सचेतनता है, उसके चित्त में एकाग्रता है, वह जागरूक है। भले ही किसी साधक को अभी तक आत्मानुभूति न हुई हो, पर वो ये बात तो दावे के साथ कह सकता है कि उसके चित्त में शांति अवश्य है, उसके चित्त में एकाग्रता अवश्य है, उसका चित्त बार-बार खंडित नहीं होता, वह लयलीन रहता है। एक दफा एक किसान को एक पहाड़ की चोटी पर जाना था। उसके मन में तमन्ना भी उठती थी कि वह कभी पहाड़ की चोटी पर जाए। उसे लगता था कि पहाड़ की चोटी पर अत्यंत भव्यता है, पहाड़ की पिछवाड़ी की तरफ कोई बहुत अत्यंत रमणीय देव स्थल बना हुआ है। तो किसान के मन में उत्कंठा होती थी और एक दिन उसने हिम्मत बटोर ही ली और अल सुबह साढ़े तीन चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में ही वह अपने हाथ में एक छोटा सा कंदील, एक छोटा सा दिया लिए हुए, लालटेन लिए हुए वो पहुंच गया तलहटी के करीब। घर से निकल पड़ा, पर जैसे उसने पहाड़ को देखा तो लगा पहाड़ तो सामने नजर ही नहीं आ रहा, केवल गुप्त अंधकार ही गुप्त अंधकार। वो घबरा गया कि कैसे चलूंगा, कैसे बढ़ूंगा, कैसे पहुंच पाऊंगा। वो इस तरह से कुछ ऊहापोह कर ही रहा था कि इतने में ही देखा एक बुजुर्ग आदमी वो उससे भी छोटा दिया लिए हुए वहां पहुंचा।
और उससे पूछने लगा, कहो भाई क्या बात है, ठिठके हुए क्यों बैठे हो? बोले, इसलिए बैठा हूं क्योंकि पहाड़ बहुत बड़ा है, अंधेरा बहुत बड़ा है और मेरा दिया बहुत छोटा है। बूढ़े बुजुर्ग आदमी ने कहा कि भाई तुम्हारा दिया भले ही छोटा हो, पर सच्चाई तो ये है कि तुम्हारे दिए से मेरा दिया और भी छोटा है। पर याद रखो वत्स, जिस आदमी के पास एक छोटा सा दिया होता है उस आदमी के अगले दस कदम हमेशा रोशन रहा करते हैं। जिस आदमी के पास एक छोटा सा दिया रहता है उसके हर अगले दस कदम रोशन रहा करते हैं, और जैसे ही तुम अपना दूसरा कदम आगे बढ़ाओगे तुम्हारे।